दोस्तों, डिलिवरी के बाद कई महिलाओं की परजनन छमता विक्सित होने में कम समय लेती है, वहीं दूसरी कुछ महिलाओं का परजनन छमता का देरी से विकास होता है, खास कर जब वो अपने सिसु को दूद पिला रही होती है, उस महिला को परिनेंट होने में थोरी देरी हो सकती है दोस्तों परसाव के बाद 45-90 दिन का समय लग जाता है अवलोसन में परजनन छमता का फिर से बनना या विक्सित होना मतलब आपके ब्रेन हार्मोन और अवलोसन का फिर से समान परक्रिया से काम करता है जितनी जल्दी प्रियेट सुरू होता है उतना ही जल्दी महिला गरवधारन करती है सीसु को दूद पिलाने वाली महिला का अवलोसन होने में थोरी देरी होती है साथ ही उसके परजनन छमता पर भी असर पड़ता है अगर आप अधिक टाइम तक सीसु को दूद पिलाती है तो आपकी परजनन छमता लोटने में दस से बारा महा लग सक कुछ महिलाओं को लगता है कि डेलेवरी के बाद इसकी पजनान्चमता में गिरावट आई है क्योंकि पिछली प्रेगनेंसी में डेलेवरी में कुछ प्रोब्लेम जैसे यूरीन इनिफेक्षन और हार्मोन की सीथिलता की वज़स से ऐसा होता है जल्दी प्रेगनेंट होने के लिए आपको डॉक्टर से सला लेकर ही सही उपचार करवाना चाहिए यदि आप सच में आपने आखरी बच्चे के तुरंद बाद दुसरा पच्चा चाहती हैं तो आप डेलिवरी के छे हपता बाद ही दुसरी बाद प्रेगनेंट हो सकती हैं हलांकि यह आपके स्वास्थ पर निर्भर होता है वैसे इस विशय में आप डोक्टर से सलाह ले सकते हैं अगर आपका स्वास्थ ठीक नहीं है और आपको कमजोरी का एहसास होता है तो दुसरे बच्चे के लिए आप थोड़ा इंतजार करना अच्छा होगा क्योंकि गरभास्थ को समाने होने में थोड़ा समय लगता है आई होप कि यह वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा तो चेनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ओल कर लिजिए लाइक कर दिजिए दोस्त वो सहिलियों के साथ वाट्सेप फेस्बुक पर सेर कर वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद